फ्रेंड्स अगर आप अपनी मसल्स ग्रोच तेजी से करना चाह रहे हैं तो उसके लिए इस सर्दी के मौसम से अच्छा कोई मौसम दूसरा नहीं हो सकता क्योंकि मसल्स ग्रोच की स्पीड पर जितने भी रिसर्च हुए हैं उनमें पाया यही गया है कि सबसे अच्छा टाइ मसल्स ग्रोच के लिए सर्दियों का ही होता है पर बिना पूरी इन्फॉर्मेशन के तो आप नहीं जान पाएंगे कि किस तरह से आप सर्दियों के इन महीनों का फायदा उठा सकते हैं अपनी मसल्स ग्रोच की स्पीड को काफी जादा बढ़ाने के लिए तो आगे इस हम बाद आपको एक लहसुन की कली को एक चमच शहद में मिला कर खाना है इस तरीके से आपकी बाड़ी में टेस्टोस्ट्रॉन लेवल काफी हाई हो जाता है जो कि आपकी मसल्स को काफी बढ़ा देता है टिप नंबर टू पर हम बात करेंगे डाइट की तो डाइट आपको मसल्स नहीं कर पाएंगे इसलिए इस बात का धियान रखना है कि आपको अपने डाइट में हाई कैलोरी वाले फूड लेने हैं और आपकी डाइट में कार्बोहाइडरेट की मात्रा भी जादा होनी चाहिए पर फ्रेंड्स अगर आपकी बाड़ी में फैट परसेंटेज ज देखोते हैं तो उन मसल्स की रिकवरी और ग्रोफ के लिए हमारी बाड़ी को ज़रूरत होती है हाई कार्बोहाइडरेट डाइट की जैसे बनाना शकरकंद आलू चावल और रोटी ये सभी चीजे हाई कार्बोहाइडरेट वाली होती हैं जिससे की तेजी से आपको मसल्स पर अच्छा खासा फरक पड़ता है और ये बात हम ऐसे ही नहीं कह रहे हैं ये बात भी काफी सारी स्टडी में साबित हो चुकी है तो आप लोग सुबह में उठकर सिर्फ पांच मिनट भी अगर मेडिटेशन करते हैं तो इससे पूरे दिन आपको स्ट्रेस फिरी रहने मे काफी तेजी से होने लगेगी चलिए अब आपको वर्काउट किस तरह से करना है ये थोड़ा सा जान लेते हैं तो भले ही आप घर पर एक्सरसाइज कर रहे हैं या फिर जिम में आपको एक्सरसाइज से पहले वार्मप कभी नहीं भुलना है और खास तोर पर सर्दियों मे आपको जादा वजन के साथ एक्सरसाइज करनी है और फ्रेंड्स एक्सरसाइज शुरू करने पर पहले सेट जो आप हलके वजन के साथ लेंगे उस पहले सेट में आपको 15 रेपिटेशन्स निकालने हैं जानी इतना वेट आपको लेना है कि आप उससे 15 रेपिटेशन्स ही से होती है तो आपको अपनी वर्काउट में इसी तरह से सेट लेने हैं और वर्काउट अगर आप खाओगे तब आप देखोगे कि आपकी मसल ग्रोथ तेजी से होने लगेगी साथ में इस बात का भी ध्यान आपको रखना है कि जितना भी फूड आप ले रहे हैं उसमें ये भी ध्यान रखें कि विटामिन्स आपको आपकी बॉड़ी में पूरे मिल रहे हैं या कि अगर आप लोगों के शरीर में विटामिन्स की कमी होगी तो जितना भी प्रोटीन या पिर कर्बो हाइड्रेट आप ले ले आपकी मसल ग्रोथ उतने अच्छे से चार पर बात करते हैं वर्काउट टाइमिंग की यानि कि किस टाइम आपको वर्काउट करना चाहिए जिससे आपको जाधा अच्छे रिजल्ट्स मिल सकें तो फ्रेंट्स हम आपको यहां पर यह नहीं बता रहे हैं कि आपको सुबह में वर्काउट करना चाहिए या फिर शा अगर आप वर्काउट करते हैं तो आपको जाधा अच्छे रिजल्ट्स मसल ग्रोथ में देखने को मिलते हैं और फ्रेंड्स जो रिसर्च में अभी तक बात सामने आई है उसमें पता ये चला है कि शाम के चार बज़े से रात के आठ से नौ बज़े तक जाधा तर लोगों क अगर आप इस टाइम पर वर्काउट करते हैं तो आपकी जो मसल ग्रोथ है वो काफी तेजी से होती है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और फिटनेस रिलेटिड इन्फरमेशनल वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी आप ज़रूर कर लें तो इससे आपकी बाड़ी को काफी फायदा होता है पोस्ट वर्काउट रिकवरी में और जब आप रात में सोने के लिए जाएं तो सोने से पहले हलके ठंडे पानी से अपने पैरों के तलवो को धोलें इससे फ्रेंड्स होता ये है कि आपको जो नेंद आती है वो गहरी न जिससे आपकी मसल की जो रिकवरी सोते हुए होती है वो और अच्छे से होती है जिससे आपकी बाड़ी कम टाइम में जादा अच्छे से ग्रो हो पती है फ्रेंड्स सिर्फ वर्काउट और डाइट से अलावा ये बाते भी आपको पता होनी काफी जरूरी थी इसलिए हमने आपको इस वीडियो में ये बाते बताई हैं तो होपफुली आपको अच्छे से समझ आ गया होगा तो कमेंट करके अब आप हमें बताए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है और अगली वीडियो आपकी इस टापिक पर देखना चाहते हैं ये भी आप कमेंट करके जरूर बताएं बाई फ्रेंड्स टेक केरे